पेड से पतंग उतारने के चक्कर में 11 वर्सिय बच्चे की दर्दनाक मौध हो गई है मुम्रा की बिलाल अस्पताल के सामने रोट के डिवाइडर पर एक पेड पर पतंग फसा हुआ था और उस पतंग को उतारने के लिए 11 वर्सिय बच्चा जिसका नाम सागर सुरेश चौहान था पतंग उतारने के लिए वो बच्चा पेड पर चड़ गया मगर सागर उस पेड से नीचे रोट पर गिरा और सामने से आ रही बलोरो पिकप की चपेट में आ गया जिसकी वज़े से उसका एक हाथ फैक्चर हो गया और अंदरूनी चोट ज्यादा लगी थी बच्चे को प्राइम अस्पताल में भर्ती किया गया है जिसके बाद उसे कलवा शिवाजी अस्पताल रेफर कर दिया गया बच्चे की मौत हो गई खर्डी रोट के नियास कंपाउंड का रहने वाला था और सागर की मौत से नियास कंपाउंड में सरनाटा फैला हुआ है उसके परिवार वालों का रो रोकर बुरा हाल है परिवार वालों ने बताया कि अपने एक साथी के साथ सागर खेलने के लिए घर से निकला था मगर बिलाल हस्पताल के पास उसे एक पेड़ पर पतंग फसा हुआ दिखाई दिया और उसे उतारने के लिए पेड़ पर चढ़ गया मगर लीचे रोड पर गिरने की वजह से वो बलोरो पिकप की चपेट में आ गया हलाकि सागर को घायल अवस्था में उसे ततकाल हस्पताल पहुँचाया गया मगर उप्चार के दावरान सागर ने दम तोड़ दिया बलोरो पिकप चालक मौके से ही फरार हो गया था अब प आइकोन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें